दोस्तों, साल 2024 का सबसे बड़ा पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल 2024 को लगने जा रहा है। दोस्तों, इस ग्रहण के दौरान बहुत सारी घटनाएं घटित होगी और छह ग्रह भी वक्रीय अवस्था में रहेंगे। वही यह सूर्य ग्रहण काफी भयंकर होने वाला है, क्योंकि यह काफी लंबा सूर्य ग्रहण रहने वाला है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि 8 अप्रैल को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण सभी राशियों पर अपना अलग अलग प्रभाव डालने वाला है। इस सूर्य ग्रहण के बाद इन छह राशियों की चमकेगी किस्मत, साथ ही साथ इन छह राशियों को होगा बड़ा नुकसान। दोस्तों, आपको बता दें, ये जो सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को लग रहा है, ये बहुत ही दुर्लभ संयोग में है। इसीलिए दोस्तों, कुछ राशियों की किस्मत इस सूर्य ग्रहण के बाद चमकने वाली है और कुछ राशियों को बड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है। परंतु सभी राशियों में से छह राशियां ऐसी हैं जो कि काफी ज्यादा भाग्यशाली होने वाली है और उनको करोड़ों का धन मिलने वाला है, यानी वो करोड़पति बनने वाली है और धन से मालामाल होने वाली है। दोस्तों, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिख दें, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। भगवान शिव की कृपा से आपके ऊपर सूर्य ग्रहण का कोई भी असर नहीं होगा। सूर्य ग्रहण आपका बाल बांका भी नहीं कर पाएगा। भगवान शिव के लिए एक लाइक जरूर करें दोस्तों। इस ग्रहण के प्रभाव से देश में काफी ज्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा, जैसे कि तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं। दोस्तों, 8 अप्रैल को पड़ने वाला सूर्य ग्रहण कब, कहां, इसका सही समय और सूतक, कल इसके अलावा कौन-कौन सी राशियां भाग्यशाली रहेगी और किस प्रकार का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा, इनके बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। हम आपको सारी जानकारी देंगे। इसके साथ ही यह भारत के कौन से हिस्से में दिखाई देगा और किन-किन देशों में भी दिखाई देगा, ग्रहण काल का सूतक काल का समय और ग्रहण काल में बरती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे। इसके साथ ही दोस्तों, उन सभी अशुभ कार्यों के बारे में भी बताएंगे जो वर्जित रहता है और जो करने योग्य नहीं है। दोस्तों, ग्रहण काल के दौरान आपको क्या-क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपको निश्चित तौर पर इसका शुभ परिणाम देखने को मिलेगा और साथ ही साथ अपने जीवन में चली आ रही किसी भी प्रकार के कष्ट और समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी चाहते हैं महादेव की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर रहे तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में हर हर महादेव, जय शिव शंभू लिखना ना भूले। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण का अशुभ प्रभाव इन छह राशियों पर देखा जा सकता है और वही शुभ प्रभाव भी कुछ राशियों पर रहेगा। दोस्तों, सूतक काल दौरान बच्चे और रोगी जो बीमार अवस्था में पड़े हुए हैं, इन्हें छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दौरान खान पान के पदार्थ में तुलसी दल रखना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों, इस समय गर्भवती महिलाओं को लिक्विड के अलावा कुछ भी सेवन नहीं करना चाहिए। उनको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, यानी जब तक ग्रहण पड़े उनको बिल्कुल बाहर नहीं निकलना चाहिए। यहां तक कि चौखट और दहलीज भी नहीं लांघना चाहिए। साथ ही सुई, चाकू, छुरी का इस समय यानी जो धार वाली जो चीजें हैं उनका प्रयोग नहीं करना चाहिए। ऐसा करना वर्जित माना जाता है, यानी जो काटने वाली चीज हो उसको बिल्कुल नहीं छूना है। ग्रहण काल में सोना और भोजन दोनों ही वर्जित है, यानी आपको ना तो खाना खाना है ना ही सोना है। दोस्तों, ग्रहण काल में आपको काफी महत्वपूर्ण सावधानियां बरतनी चाहिए। खास तौर पर कोई भी ग्रहण का सूतक काल लगता है दोस्तों, खासकर साल 2024 का यह पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है और इसका प्रभाव 12 की 12 राशियों पर देखा जा सकता है। लेकिन खासकर दोस्तों, यह जो छह राशियां हैं ये बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाली है। इनको धन का अंबार मिलने वाला है, यानी धन का खजाना मिलेगा। साथ ही साथ ये करोड़पति भी बनने वाले हैं। जरूरतमंद लोगों को दोस्तों इस सूर्य ग्रहण में दान करना आपके लिए शुभ माना जाएगा। सूतक काल में कोई भी शुभ कार्य बिल्कुल नहीं कर सकते और ग्रंथों के अलावा सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की मूर्ति को भी छूना वर्जित है। इस दौरान कोई भी शुभ काम बिल्कुल ना करें, ऐसा करना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, सूर्य ग्रहण में अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको अपने जीवन में महत्वपूर्ण मंत्रों का भी आपको जाप करना चाहिए, जैसे कि महामृत्युंजय मंत्र ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का जाप करें, इससे आपको काफी फायदा होगा। इस दौरान आप दान कर सकते हैं, जैसे कि अनाज वगैरह, और दोस्तों इसमें तुलसी के पत्ते का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, साल 2024 का यह लगने वाला सूर्य ग्रहण आपके जीवन में काफी ज्यादा प्रभाव डालने वाला है और यह आपके जीवन में पैसे से जुड़े, धन से जुड़े कोई भी समस्याएं हो आपको छुटकारा मिल जाएगा। परंतु यह सूर्य ग्रहण हमारे देश के लिए काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है। तो दोस्तों चलिए अब हम जान लेते हैं एक एक करके सभी राशियों के हाल तो कौन कौन सी है वह भाग्यशाली राशियां हैं जो ग्रहण के दौरान जिन्हें सावधानियां बरतनी चाहिए और यह करोड़पति भी बनेगी। तो दोस्तों, सूर्य ग्रहण में इस लिस्ट में जो सबसे पहली राशि आती है वह है वृषभ राशि। दोस्तों, वृषभ राशि वाले जातकों की अगर बात करें तो यह इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण सूर्य ग्रहण रहने वाला है। इस सूर्य ग्रहण में वृषभ राशि वालों को शुभ परिणाम प्राप्त होगा। यह सूर्य ग्रहण आपके धन की आय को बढ़ा सकता है। इस सूर्य ग्रहण में आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी है। सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आय के नए नए अवसर आपको प्राप्त होंगे और किसी नौकरी के लिए किया गया आवेदन आपको सफलता दिला सकता है। वृषभ राशि वाले जातकों के लिए यह समय बेहतरीन साबित होगा। सामाजिक स्थिति मजबूत होगी, लोगों से आपका मेल मिलाप होगा, लोकप्रियता आपकी बढ़ेगी, लोगों के प्रति आपको खुशियां तो प्राप्त होगी ही होगी, साथ ही साथ सहयोग भी प्राप्त होगा। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है मकर राशि। जी हां दोस्तों, यहां पर अगर हम बात करें मकर राशि वालों की, तो अगर आप निवेश करना चाहते हैं, अगर आप अपने व्यवसाय में पैसा लगाना चाहते हैं, तो आपके लिए यह समय बहुत ही अच्छा और सफलता दिलाने वाला समय कहा जा सकता है।
आपको धन दौलत की प्राप्ति होगी। आप कई प्रकार के शुभ कार्य करने की कोशिश भी कर सकते हैं। आपकी कोशिशें रंग ला सकती हैं। आपको अपने कार्य क्षेत्र में, कार्यस्थल में नई ज़िम्मेदारी भी मिल सकती है। आपकी प्रशंसा होगी। आप अपने पुराने मित्रों से फिर से मेल मिलाप कर सकते हैं, यानी कि मुलाकात हो सकती है। आप अपने आप को स्थापित करने में सफलता हासिल करेंगे। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है, वह है कन्या राशि। जी हां दोस्तों, बैंक से लोन आपको मिल सकता है। साथ ही साथ आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। और दोस्तों, अचानक से आय के नए नए स्रोत सामने आ सकते हैं। आपकी जमीन जायदाद से जुड़े मामले में फैसला आपके पक्ष में आएगा। आपकी आर्थिक स्थिति कन्या राशि वालों मजबूत होने वाली है। राजनीति से जुड़े लोगों को बहुत लाभ होने वाला है। उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है और आपको किसी पार्टी में प्रशंसा प्राप्त होगी। साथ ही साथ नई ज़िम्मेदारी भी मिलेगी और आप अच्छे से कार्य भी कर रहे हैं तो इसकी प्रशंसा और मान सम्मान भी बढ़ेगी। दोस्तों, अगली जो राशि आती है वो है मिथुन राशि। तो मिथुन राशि वाले जातकों के खर्चों में थोड़ी सी वृद्धि देखने को मिल सकती है, लेकिन आपको अचानक से कहीं से धन का भी लाभ हो सकता है, जो कि आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत या सुधारने में काफी अहम साबित होगा। दोस्तों, आप अपने जीवन में सफलता के नए नए कीर्तिमान स्थापित करेंगे। दोस्तों, मिथुन राशि वाले जातकों के प्रेम संबंध में काफी मधुरता बनी रहेगी। कार्यस्थल पर चल रहे वाद विवाद खत्म होंगे और आपके लिए यह महत्वपूर्ण ग्रहण रहने वाला है। अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप भी करना चाहिए। साथ ही साथ यह समय आपके लिए नए अवसरों को लेकर आ रहा है। आपके अपने स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा सा चिंतित रहना पड़ सकता है। वहीं दोस्तों, यहां पर कुछ समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं और उन समस्याओं से आप बाहर भी निकल सकते हैं। आपको अपने पिता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। यहां पर आपको शुभ परिणाम लाभदायक कहा जा सकता है। अगली जो राशि है दोस्तों, वह है सिंह राशि। जी हां दोस्तों, सिंह राशि वाले जातकों को इस ग्रहण के दौरान बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है। साथ ही साथ इनको धन से संबंधित चीजों का लाभ होने वाला है। अगर आप पैसा कहीं लगाते हैं, जैसे लॉटरी, सट्टा, शेयर मार्केट में, तो आपको लाभ मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों, आपको आमदनी में डबल मुनाफा होगा। अगर किसी से मनमुटाव चल रहा है तो आपके रिश्ते टूट सकते हैं। परिवार के लोगों का भी ध्यान आपके ऊपर भी बैठ सकता है। परिवार की जिम्मेदारियां आप पर भी बैठ सकती हैं। समझने का प्रयास करें। और सूर्य ग्रहण के प्रभाव से आपकी वित्तीय स्थिति पर भी प्रभाव पड़ सकता है, जो कि आपकी आर्थिक स्थितियां सुधारने में सहायता करेगा। आपको किसी भी प्रकार का बदलाव या फिर किसी भी प्रकार की दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस समय आप अपनी वाणी पर नियंत्रण करें।
दोस्तों, यहां पर अगर हम अगली राशि की बात करें तो अगली राशि रहने वाली है धनु राशि। जी हां दोस्तों, इससे ग्रहण का जो प्रभाव है वो धनु राशि वालों पर रहेगा। आप अपनी संतान को लेकर चिंतित हैं, लेकिन संतान की तरक्की से आपका मन प्रसन्न रहेगा। वाद संवाद भी आपका लोगों के साथ होगा। आपके वरिष्ठ अधिकारी या जिन लोगों से प्रोफेशनल संबंध है उनसे संबंध बनाए रखने की जरूरत है। संतान के पराक्रम से आप बेहद खुश नजर आ रहे हैं और संतान की तरक्की से भी यह ग्रहण आपके लिए धनु राशि वालों शुभ साबित होगा। आपको यह ग्रहण धन से संबंधित कई चीजों में मुनाफा देगा। यहां तक कि गुप्त धन आपको दिल सकता है, यहां तक कि किसी गुप्त धन के चलते आप करोड़पति बन सकते हैं। पूजा पाठ में आपका मन लगेगा। दोस्तों, धनु राशि वालों, आप अपने सुख सुविधाओं के साथ धन ऐश्वर्या में, धन दौलत में भी वृद्धि करते नजर आ रहे हैं। समाज में मान प्रतिष्ठा बढ़ेगा। तो दोस्तों, साल 2024 में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण है आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। दोस्तों, अगली राशि जो है जिनको सावधानियां बरतनी है वह है मकर राशि। आपको यहां पर बेहद सावधानियां बरतने की जरूरत है। आपको दुर्घटनाओं से बचाना है। आपको किसी भी लेन देन से बचना पड़ेगा। लेन देन के मामले में सतर्क रहे, कर्ज उधार बिल्कुल ना दें। हालांकि आपको रुख हुआ फंसा हुआ धन मिलने के योग बन रहे हैं। धन दौलत में वृद्धि होगी, आपके धन में आय में बढ़ोतरी हो सकती है। लोगों के बीच आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। सोच समझकर कार्य करें और वैवाहिक जीवन भी खुशमय रहने वाला है। लेकिन फिर भी मित्रों के साथ मनमुटाव हो सकता है, कोई अपना ही आपके साथ धोखा कर सकता है। तो कुल मिलाकर कुछ चीज आपके लिए बेहतर है, कुछ चीज नहीं है, उसे आपको बेहतर करने की आवश्यकता है। सूर्य ग्रहण में आप सूर्य से संबंधित मंत्रों का जितना हो सके उतना जाप करिए। दोस्तों, आपको इस समय और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ मंत्रों का जप करें, मंत्र स्रोत का जप करें, यानी ग्रंथों को पढ़े। हालांकि दोस्तों, आपको बताते हैं यह सूर्य ग्रहण भारत में नहीं लगेगा, इसलिए इसका सूतक भी भारत में नहीं लगेगा। लेकिन आप लोग ग्रहण के दौरान ये जो सावधानियां हमने बताई है इसको जरूर ध्यान रखिएगा और कोई घबराने वाली बात नहीं है। इस ग्रहण का सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा। दोस्तों, तो दोस्तों यह थी कुछ खुशनसीब और भाग्यशाली रशियन जिनको भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से 8 अप्रैल सूर्य ग्रहण के बाद मालामाल करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। इन राशियों का किस्मत चमक जाएगा, इन राशि का भाग्य पलट सकता है। दोस्तों, हिंदू धर्म में दान का अत्यधिक महत्व बताया गया है। सूर्य ग्रहण के बाद किसी निशक्त व्यक्ति की सहायता अवश्य करें। प्रतिदिन अपनी माता का आशीर्वाद लें और चावल, दूध का दान करें। सूर्य ग्रहण के बाद प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। मांस मदिरा से दूर रहें और अपने आचरण को शुद्ध रखें। यदि आपके घर के आसपास कोई पीपल का पेड़ है तो उसे प्रतिदिन पानी दें और उसकी सेवा करें। सूर्य ग्रहण के प्रभाव को कम करने के लिए परिवार के सभी सदस्यों से सिक्कों के रूप में पैसे इकट्ठा करें और किसी दिन पूरे पैसे मंदिर में दान कर दें। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अब मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।